नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए college registration 2023 की पूरी जानकारी लेकर आया हूं। सेकंड राउंड स्टार्ट हो चुका दोस्तों। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में नए मेहमान हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। college registration 2023 सेकंड राउंड प्रारंभ हो चुका है, अलॉटमेंट भी आ चुका है दोस्तों। लेकिन अलॉटमेंट के बाद में क्या प्रोसेस रहेगी, एडमिशन किस प्रकार से होगा, सब्जेक्ट चॉइस किस प्रकार से करेंगे, ये सारी डिटेल इस वीडियो के द्वारा ही आपको समझना है। किस प्रकार से क्या कुछ होगा, सारी जानकारी मैं पूरी डिटेल इस वीडियो के द्वारा लेकर आया हूं दोस्तों। लास्ट तक ज़रूर बने रहे। तो शुरुआत करते दोस्तों, क्या कुछ रहेगा। सबसे पहले हम जानते हैं epravesh के बारे में। epravesh की जो वेबसाइट है ऑफिशियल, उस पर जाना है। ये वाले ऑप्शन के ऊपर हमें टिक करना है। टिक करने के बाद में जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो इस प्रकार की डिटेल आपके सामने दिखने लगेगी। ठीक है, इसमें यहाँ देखते हैं आप, ये वाले जो सारे डिटेल है इसमें आपका सेकंड राउंड स्टार्ट हो चुका है। अब इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे आप तो अलॉटमेंट लेटर की डेट भी दी रखी है, इसमें 19 तारीख से 23 तारीख तक अलॉटमेंट लेटर रहेगा। इसके बाद में आपकी जो है फ़ीस का डिटेल रहेगा, एडमिशन फ़ीस भी आपके 19 तारीख से 23 तारीख तक ही रहेगा। इसके बाद में आपका जो फ़ीस की स्लिप की जो डेट रहेगी वो भी 19 तारीख से 23 तारीख ही रहेगी। सबसे पहले हम जानते हैं अलॉटमेंट लेटर के बारे में। जैसे हम अलॉटमेंट लेटर वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार की डिटेल आपके सामने खुलने लगेगी। Application number, date of birth और पासवर्ड डालने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो है अलॉटमेंट लेटर आपके सामने आ चुका है। अब यहाँ पर देखेंगे जो कॉलेज आपको अलॉटमेंट के लिए जो मिला है ये आप आपके सामने दिखने लगेगा। कौन सी श्रेणी से आपको अलॉटमेंट हुआ है वो भी आपके सामने दिखने लगेगा। अब यहाँ पर देखेंगे ये अलॉटमेंट लेटर है, आपको इसको कॉलेज में लेकर के जाना रहेगा जहाँ पर आपको एडमिशन लेना है। ठीक है, अब इसके बाद में क्या प्रोसेस रहेगी, यह तो अलॉटमेंट हो गया। अब अलॉटमेंट के बाद में हमें एडमिशन किस प्रकार से होगा, तो हम फीस वाले ऑप्शन पर जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर पूरी डिटेल डालेंगे, इसमें आपके सामने कुछ इस प्रकार की डिटेल आने लगेगी। ठीक है, यहाँ पर नीचे आएंगे थोड़ा तो यहाँ पर आपके सामने कंप्लीटली आपके सामने दिखने लगेगा कि ये आपको कॉलेज आवंटित हुआ है, कौन सी आपकी ब्रांच है। जैसे बीएससी है तो बीएससी में आपके सामने पूरी ब्रांच दिखने लगेगी, आपकी कौन सी श्रेणी वो दिखने लगेगी। अब इसके बाद में यहाँ पर आपको कॉलेज जो है, आपको कोड जो रहेगा, यानी कि आपका सब्जेक्ट कोड है, उनको चॉइस करना रहेगा। अब किस प्रकार से करेंगे ये पूरी जानकारी समझते हैं। यह हो गया आपका माइनर, मेजर और एग्जीक्यूटिव सब्जेक्ट। ठीक है, ये तीनों सब्जेक्ट आपको चॉइस में लेना है। इसके बाद में चौथा सब्जेक्ट रहेगा आपका जो है वोकेशनल सब्जेक्ट रहेगा, और उसके बाद में आपका जो है ये सारे सब्जेक्ट को हमको भर भर के देखते हैं। सबसे पहले किस प्रकार से आपको चॉइस लेना है। सबसे पहले अगर मान लो आप बीएससी, आपके पास अगर बीएससी प्लेन है तो बीएससी प्लेन में सबसे ऊपर लेना है आपको जो है बॉटनी, केमिस्ट्री, जूलॉजी, ये तीनों सब्जेक्ट आपका हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद में ये लास्ट वाला रहेगा एग्जीक्यूटिव सब्जेक्ट, ये भी आपको लेना रहेगा। इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं, वोकेशनल सब्जेक्ट की बात करते हैं। अब इसमें बहुत सारे आपके सामने सब्जेक्ट दिखने लगेंगे। विद्यार्थी को जो पढ़ना रहेगा वो सब्जेक्ट आपको चॉइस करना रहेगा। ठीक है, काफ़ी सारे यहाँ पर जो वो दिए गए सब्जेक्ट दिए गए, जैविक खेती हो गया, इसके बाद में वैज्ञानिक हो गया, इसके बाद वेब डिजाइनिंग हो गया, अलग अलग सब्जेक्ट काफ़ी दिए गए हैं। इनमें से जो भी आपको पढ़ना रहेगा वो आपको चॉइस करना रहता है, ठीक है। यहाँ पर मैंने जैसे ऊपर जैविक खेती लिया है, इसके बाद में यहाँ पर आगे देखेंगे तो इसमें तीन ऑप्शन आपके सामने दिख दिखने लगेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे इसमें अलग अलग ऑप्शन दिखेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे इंटर्नशिप का एक ऑप्शन रहता है, वो ही ले लीजिए आप, जहाँ पर भी आपको कॉलेज लेना है तो इसमें आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देख रहे हैं आप, आपके सामने कुछ ऑप्शन दिखने लगेंगे कि क्या आपके पास जो आपने वैक्सीन लगाई है उसका कौन कौन सा डोज आप लगा चुके हैं, आपने अभी तक वैक्सीन नहीं लगाई है, पहला डोज लगाया या सेकंड डोज आपने लगा चुके हैं। तो जैसे सेकंड डोज लगा चुके हैं तो सेकंड वाले ऑप्शन पर ही हमें क्लिक करना रहेगा, ठीक है। ये वाला आपका जो है सेकंड डोज के ऊपर हमने क्लिक कर दिया। अब इसके बाद शैक्षणिक योग्यता जो रहेगी वो किस स्कीम के तहत लेना आपको, कोई नहीं, एक तो ये वाला हो गया, इसके बाद मुख्यमंत्री मेधावी हो गया, इसके बाद मुख्यमंत्री संबल कार्ड हो गया, इसके बाद मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन योजना, ये वाले ऑप्शन इसके बाद में रहेगा लाडली लक्ष्मी योजना, ठीक है। इनमें से जो भी आपको लेना, अगर नहीं है आपके पास तो नहीं करके आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर देखेंगे आपके सामने पूरी फीस की डिटेल आपके सामने आने लगेगी। ये मेन फीस हो गया, दूसरा हो गया नामांकन फीस। दोस्तों एक बात समझ लीजिए, जो लास्ट टाइम हमने जो चालान काटे थे उसमें एक हज़ार ही टोटल फीस लग रही थी। अब इस बार क्या है, नामांकन की फ़ीस को उनने अलग से इंक्लूड कर दिया है, तो हमें वापस ये नामांकन की फ़ीस भी हमें जमा करनी रहेगी। इसके बाद में अगर आप लाडली लक्ष्मी अगर योजना में अगर भाग लेना चाहते हैं तो यस करें, अदरवाइज़ नो कर दे। अब देखिए इसके बाद में दो ऑप्शन आपके सामने दिखेंगे। पहले वाला ऑप्शन में रहता है क्या अगर आपका पास जो कॉलेज आपको आवंटित हो चुका है उसमें अगर आप इच्छुक हैं तो आप ऊपर वाले ऑप्शन को ही क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद में इसमें साफ साफ लिखा हुआ है जिस कॉलेज में आपका एडमिशन हो चुका है या जो कॉलेज आपको आवंटित हो चुका है उसी कॉलेज में अगर आप एडमिशन लेने के इच्छुक हैं तो यस करें, अदरवाइज़ इसे नो कर दें, नीचे वाले ऑप्शन को अपग्रेड कर दें। अपग्रेड करने वाला ऑप्शन क्या रहेगा उसके बारे में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको फर्स्ट कॉलेज आवंटित हुआ है और अगर उसे आप किसी कारण से नहीं लेना चाहते हैं तो नीचे वाला जो ऑप्शन अपग्रेड वाला है ये वाला ऑप्शन इसे आप चॉइस कर लेंगे। तो इसमें क्या रहेगा, जो ऊपर जो आपने कॉलेज लिया था वो कॉलेज हट करके जो नीचे वाला कॉलेज है जो भी आपने चॉइस में लिया था वो उसके ऊपर फिर आपका जो है चॉइस फिलिंग अपग्रेडेशन हो जाएगा, ठीक है। इसमें फिर आपके जो दूसरे वाले कॉलेज आपने चॉइस में लिया था उसी के ऊपर आपका अलॉटमेंट आगे मिलेगा। वो सेकंड राउंड में आपके सामने पूरी डिटेल आने लगेगी। तो हमें ऊपर वाला लेना है, अगर हमको कम्प्लीटली वो जिस कॉलेज में लिया उससे अगर हम सेटिस्फाई है तो ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद प्रोसेस टू पेमेंट वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना रहेगा। जैसे हम इसके ऊपर प्रोसेस टू पेमेंट पर क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार की डिटेल आपके सामने दिखने लगेगी, ठीक है। ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर देखिएगा पूरी डिटेल आपके सामने दिखने लगेगी। अब यहाँ पर आप अगर आप किस मोड से आप पेमेंट करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग के थ्रू, डेबिट कार्ड के थ्रू, या फिर आप अगर आईएमपीएस के थ्रू करना चाहते हैं, या फिर यूपीआई के थ्रू करना चाहते हैं, या वॉलेट के थ्रू करना चाहते हैं। और इन सभी के अलावा अगर आप तीसरा मोड अगर आपके पास mp online जैसे कोई क्योस्क वगैरह है आपके पास तो उस क्योस्क के माध्यम से भी आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए।